नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का वीडियो गुरु के आज के सेशन में। और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे मौर्यन डायनेस्टी। ये मौर्य साम्राज्य आखिरकार मौर्यों की उत्पत्ति कैसे हुई, इसके बारे में थोड़ा सा हम जरूर जानेंगे कि हालाँकि हमने जब महाजनपद का क्लास पढ़ा था, पढ़ाया था तो वहाँ पर आप लोगों को यह जरूर बताया था कि मौर्य की उत्पत्ति कैसे हुई थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम पीछे जरूर जाएँगे तो समझ लेंगे कि हमने जब वैदिक एज पढ़ाया, वैदिक के बाद में मौर्य पढ़ाया और वहाँ पर हमने बताया कि वैदिक काल में, अगर हम वैदिक काल की बात करेंगे या वैदिक एज की, तो वैदिक एज में हमने आप लोगों को बताया था कि बेसिकली वहाँ पर जो कॉन्सेप्ट था, परिवार आए, परिवार से क्या हुआ, समाज बने, समाज से क्या हुआ, जनपद बने, और जनपद से क्या हुआ, महाजनपद बने। उन महाजनपद में कितने महाजनपद थे? 16। कितने महाजनपद थे? 16। ठीक है, ये बात क्लियर है यहाँ तक। 16 महाजनपद थे, जिनमें से एक निकल के आया था मगध, और इस मगध में वंश है नंद, नंद वंश, जिसका लास्ट रूलर है धनानंद। इस धनानंद ने चाणक्य का अपमान किया, चाणक्य को अपनी यज्ञशाला से अपमानित करके निकाल दिया, और चाणक्य ने कसम खाई कि मैं नंद वंश को पूरी तरीके से समूल नष्ट कर दूँगा, यानी कि फुल्ली डिस्ट्रॉय कर दूँगा। यह बात चाणक्य ने कसम खाई इस बात की। और चाणक्य की मुलाकात एक ऐसे बालक से होती है जो बालक एक जंगल में एक खेल खेल रहा होता है, उस खेल को बोलते हैं राजकीलम। ध्यान देंगे, उस खेल का क्या नाम था? राजकीलम। तो ये राजकीलम नामक एक बच्चा खेल खेल रहा होता है, तो चाणक्य उस बच्चे की सहायता से ये जो बच्चा है यही आगे चल करके चंद्रगुप्त मौर्य बनता है। और चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य दोनों ने मिलकर के इस नंद वंश को समाप्त किया था। हमने एक स्टोरी भी बताई थी आपको कि जब चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य दोनों लोग मिल गए तो यानी कि गुरु थे चाणक्य और शिष्य उनका कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। तो इन लोगों ने कई बार नंद वंश के ऊपर अटैक किया, कोशिश की, लेकिन नंद वंश बहुत बड़ा साम्राज्य था, उसका कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद में चाणक्य साहब के साथ में एक स्टोरी है कि एक बार वो एक गली से गुजर रहे होते हैं तो वहाँ पर एक माँ अपने बच्चे को खाना खिला रही होती है। तो माँ जब बच्चे के लिए रोटी लाती है तो उसका बेटा जो है वो रोटी फाड़ता है तो उसका हाथ जल जाता है। तो माँ अपने बच्चे से कहती है कि बेटा तुम भी वही गलती कर रहे हो जो चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य की गलती कर रहे हैं, रोटी को किनारे से फाड़ो तो हाथ नहीं जलेगा। यानी कि चाणक्य इस बात को सुन लेते हैं और चाणक्य इसका अर्थ निकालते हैं कि माई ये कहना चाह रही है कि रोटी को किनारे से फाड़ो के मतलब यह है कि मगध की यानी कि धनानंद की जो इकोनॉमी है उस पर अटैक करिए। तो जब इसके बाद में चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य दोनों ने जब नंद वंश की इकोनॉमी पर अटैक किया और जब वो आर्थिक रूप से कमज़ोर हो गया, तब जाकर के नंदवंश का समापन हुआ, खत्म हुआ, डिस्ट्रॉय हुआ और उसके बाद में एक नए वंश की स्थापना हुई। वो नया वंश था चंद्रगुप्त मौर्य और जिसका नया वंश था मौर्य वंश और जिसका पहला राजा बनता है, यानी कि संस्थापक कह सकते हैं, तो कौन होता है? चंद्रगुप्त मौर्य। तो यहाँ तक एक बात क्लियर हो जानी चाहिए। एक फ्लैश बैक है कि कैसे आखिरकार आ गए यहाँ तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सीधे हम लोग। अब यहाँ पर यह देख सकते हैं आप लोग कि सोर्सेस क्या थे, कि मौर्यों के बारे में हमको जानकारी कैसे मिलती है। सबसे पहले कुछ लिटरेरी सोर्सेस देखते हैं, यानी कि साहित्यिक स्रोत क्या हो सकते हैं। लिटरेरी सोर्सेस में अगर हम बात करेंगे तो कौटिल्य अर्थशास्त्र, जी हाँ याद रखिएगा कौटिल्य अर्थशास्त्र बहुत बड़ा एक सोर्स है जिसके बारे में हमको मौर्यों के बारे में जानकारी मिलती। अगर कभी आपसे एक क्वेश्चन ये पूछ दिया जाए कि बेसिकली ये जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो आपका आंसर क्या होगा? पॉलिटिक्स। ठीक है, पॉलिटिक्स सब्जेक्ट है इसका, यानी कि जो अर्थशास्त्र है, इस अर्थशास्त्र का अगर हम बात करेंगे तो यह पॉलिटिक्स यानी कि सब्जेक्ट इसका क्या हो जाएगा? पॉलिटिक्स। क्लियर है यहाँ तक बात? सेकेंड आपका सोर्स है जिसको हम लोग कहते हैं मेगस्थनीज की एक किताब है जिसका नाम है इंडिका। तो इनके राइटर आप लोगों को याद होने चाहिए, किताब का नाम भी याद होना चाहिए, उनके राइटर भी याद होने चाहिए। तो पहला सोर्स हो गया अर्थशास्त्र कौटिल्य का, दूसरा हो गया मेगस्थनीज की इंडिका, और तीसरा एक है मुद्रा राक्षस। किसका है? मुद्रा राक्षस राक्षस। और यह मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखा गया है? आप देख सकते हैं यहाँ पर विशाखदत्त। ये सारे सोर्सेज बहुत इंपॉर्टेंट मौर्य साम्राज्य के माने जाते हैं। एक और सोर्स है आपका जिसको हम लोग कहते हैं पुराण, और पुराणों की संख्या हम बता चुके हैं, अगर कभी पूछा जाए, वैदिक एज में बताया था हमने, एक बार फिर से बता दे रहे, 18 पुराण हैं। क्लियर है ना बात ये? तो ये कुछ लिटरेरी सोर्सेज हो गए जिनके बारे में हमको मौर्यों की जानकारी मिलती है जहाँ से। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या हैं। अगर हम आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की बात करते हैं तो अशोका एडिक्ट्स यानी कि इसके जो शिलालेख हैं अशोक के, क्या करेंगे इनके एडिक्ट्स यानी कि जो शिलालेखों की बात है, ठीक है, इंस्क्रिप्शंस, शिलालेख और अभिलेख यानी कि अभिलेख और शिलालेखों के माध्यम से अशोक, अशोक ने जो शिलालेख और अभिलेख सबसे ज्यादा खुदवाए हैं, स्तंभ लेख भी बनवाए हैं, पिलर्स जिनको बोलते हैं, चाहे रॉक एडिक्ट, अगर शिलालेख की बात आएगी तो आप कहेंगे रॉक एडिक्ट, है ना, तो वहाँ पर क्लियर हो जाएगा। और इसके अलावा अदर इंस्क्रिप्शंस हैं, उनसे भी हमको जानकारी मिलती है कि मौर्य नामक का कोई साम्राज्य था। क्लियर है ना। अगर आर्कियोलॉजिकल के बारे में पूछा जाए या लिटरेरी सोर्सेस के बारे में पूछा जाए तो आप ये आर्कियोलॉजिकल और लिटरेरी सोर्सेस के बारे में बता सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे है आपके सामने कुछ और इनकी ओरिजिन की बात कि ओरिजिन इनकी है क्या। मोस्टली लोगों का कहना है, बहुत सारे लोगों के अपने अलग-अलग व्यू हैं, बट यहाँ पर हम कुछ ऑथेंटिक व्यूज की बात करेंगे। अगर पुराणस की बात करेंगे, आपसे पूछा जाए अकॉर्डिंग टू पुराणस, अगर आप अकॉर्डिंग टू पुराणस बात करेंगे तो पुराण ये कहता है देम एज शूद्रा। क्या कहता है पुराण? देम एज शूद्रा, यानी कि पुराणों में इनको शूद्र के रूप में वर्णित किया गया है। क्लियर? अगर सेकेंड बात करते हैं according to Mudra Rakshasa, according to Mudra Rakshasa uses two terms for Maurya. The first is Brisal and second is Kulhin. Clear है यहाँ तक बात? यानी कि मुद्रा राक्षस में दो नाम प्रयोग किए गए इनके लिए, एक ब्रिसल और दूसरा कुलहीन। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं मौर्यों की उत्पत्ति के, इनकी ओरिजिन के कुछ और पॉइंट्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अब आ गया आपका जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। इस जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन के माध्यम से भी हमको मौर्यों की ओरिजिन के बारे में जानकारी मिलती है। अगर कभी आपसे यह पूछा जाए ये जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन बेसिकली ये था किसका, तो आप कह सकते हैं एक शक राजा थे। कौन राजा थे? याद रखिएगा, एक शक राजा थे। मैं इनका नाम लिखे दे रहा हूँ, अगर कभी पूछा जाए तो आप ये कहेंगे शक या सका वो भी लिखा हुआ मिलता है। शक राजा थे ये कौन? रुद्रदामन। वहाँ पर इन्होंने ये बताया है, इस इंस्क्रिप्शन में ये मिलता है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में कि ये कौन थे? वैश्या ओरिजिन, यानी कि मौर्य फ्रॉम वैश्य ओरिजिन। समझ रहे हैं ना ये बात? अकॉर्डिंग टू जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। और जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन किसका है? रुद्रदामन का है। एंड रुद्रदामन कहाँ का राजा है? तो आप कहेंगे शक किंग है। क्लियर हो गई बात? अब इतने सारे आइडियाज आए इनकी उत्पत्ति को लेकर के, तो उत्पत्ति को आखिरकार कैसे माना जाए? एक बहुत प्रसिद्ध राइटर हैं इसकी रोमिला थापर जी। रोमिला थापर जी ने इनके बारे में बहुत स्टडीज की है, पढ़ाई की है, इन्होंने अध्ययन उनका जो है वो सबसे ऑथेंटिक माना जाता है। और फाइनली कई सारे लोगों के व्यू आने के बाद में ऐसा माना गया कि finally we can say Maurya belong to the Maurya tribe. तो क्या सकते हैं हैं हम लोग कि मौर्य किस ट्राइब से बिलोंग करते थे? मौर्य ट्राइब से बिलोंग कर सकते थे। ये एक सबसे ऑथेंटिक बात निकल के आती है इनकी ओरिजिन के सारे तथ्यों को समझने के बाद में। क्लियर होना चाहिए यहां तक सारे लोगों को। आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट देखते हैं। अब इसका पहला किंग है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में अभी हमने थोड़ा सा बताया कि चंद्रगुप्त मौर्य बेसिकली कैसे सम्राट बना और क्या उसका मेन उद्देश्य था। एक आ, जो चाणक्य साहब की एक जो थिंकिंग थी, उनका कहना था अखंड भारत। इस अखंड भारत के निर्माण के लिए एक राजा ऐसा चाहिए, योग्य राजा चाहिए, और वो योग्य राजा चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में चाणक्य साहब को दिखता है और वही मौर्य वंश की स्थापना करता है नंद वंश की समाप्ति के बाद में, और वही चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से प्रसिद्ध होता है। क्लियर? अगर कभी आपको देखिए ये जो लिखा हुआ है ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, बेसिकली ये भी आपको ईयर वाइज किसी में एक साल का दो साल का डिफरेंस मिलेगा, बट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो इतना ही माना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य की अगर हम बात करते हैं तो इसने क्या किया? The last Nanda ruler Dhanananda, last Nanda ruler Dhanananda को डिस्ट्रॉय किया, उनको नष्ट किया and occupied Pataliputra in 321 BC, यानी कि 321 बीसी में पाटलिपुत्र के ऊपर कब्जा किया। ठीक है, ये और यहां पर ही स्थापना इसके बाद में करते हैं मौर्य साम्राज्य की। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, in 305 BC Chandragupta Maurya defeated Seleucus Nicator. Most important, Chandragupta Maurya defeated Seleucus Nicator who surrendered, यानी कि उसने समर्पण कर दिया। जब युद्ध हुआ तो युद्ध में क्या हुआ? समर्पण कर दिया सेल्यूकस निकेटर ने। और क्या किया उसने? कहा कि जब एक संधि जैसी ही हुई और सेल्यूकस ने कहा कि हम आपको अपनी जो सबसे ज्यादा इनकम वाले स्टेट्स हैं, सबसे ज्यादा इनकम वाले एरियाज हैं, वो हम आपको देंगे। और वो एरियाज कौन थे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे लोग याद रखेंगे। फर्स्ट आपको दिख रहा है यहां पर कुछ एरियाज, जैसे ये जिसको हम बॉक्स में इंडिकेट कर रहे हैं, आपको दिख रहा है एक एरिया। एरिया एक जगह का नाम है। इसका देखिए दूसरा नाम हमने लिख दिया हेरात, समझ रहे हैं ना। दूसरा आप देख सकते हैं अराकोसिया। ये अराकोसिया का अगर नाम पूछा जाएगा तो आप कह सकते हैं कांधार, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं जेड्रोसिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जेड्रोसिया पूछा जाएगा तो आप कहेंगे बलूचिस्तान। फिर एक नेक्स्ट है पेरीपेनिसडाई, क्या है? पेरीपेनिसडाई, और ये पेरीपेनिसडाई का नाम क्या है? काबुल। ये सारे नाम आप लोग याद रखेंगे। और ये प्रदेश किसने दे दिए? सेल्यूकस ने दे दिए। किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को, क्योंकि वो हारा हुआ राजा है, सेल्यूकस हारा हुआ राजा है। और बदले में चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, उसको 500 हाथी उपहार में दिए, 500 एलिफेंट्स, ठीक, 500 हाथी उपहार में दिए। और ऐसा भी माना जाता है कि अपनी पुत्री का विवाह भी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में किया। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं कि किसको पराजित करने के बाद में मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई, कौन सा उस समय नंद का शासक था, तो आप कहेंगे धनानंद। सेल्यूकस और इनके बीच में कब युद्ध हुआ, तो आप कहेंगे 305 बीसी में। अगर इनके स्टेट्स के नाम पूछे जाएँगे एरियाज के, तो एरिया अराकोसिया, जेड्रोसिया, पेरिपेनिसडाई, और कितने हाथी के बदले कितने हाथी दिए थे गिफ्ट में उसने, 500, और अपनी डॉटर का उसने मैरिज भी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में की थी। क्लियर होना चाहिए यहां तक बात सारे लोगों को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं। यहां पर जो मैंने अभी बताया वो एकदम स्पष्ट हिंदी में भी लिखा हुआ है। 305 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया और 500 हाथी के बदले अराकोसिया यानी कि हेरात, अराकोसिया एरिया मतलब हेरात, अराकोसिया मतलब कंधार, जेड्रोसिया बलूचिस्तान, पेरिपेनिसडाई काबुल, और एक विशाल क्षेत्र को समर्पण भी कर दिया। क्लियर? ये बहुत बड़े, उनका सबसे ज्यादा इनकम वाले प्रांत थे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोग देख सकते हैं मेगास्थनीज के बारे में दिया गया है। Megasthenes was a Greek ambassador, याद रखिए। अब देखिए क्या हुआ, ये एक ग्रीक एम्बेसडर है, sent to court of Chandragupta Maurya by Seleucus. अब देखिए सेल्यूकस ने क्या किया, एक ग्रीक एम्बेसडर भेज दिया कहां पर, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यहां पर भेजा। किसको भेजा? मेगास्थनीज को। और मेगास्थनीज की रचना अभी हमने बात की थी इंडिका, इसीलिए यह भी एक सोर्स के फॉर्म में माना जाता है। तो कभी भी अगर पूछा जाए किसके दरबार में आया, कहां का था, तो आप कह सकते हैं कि ग्रीक एम्बेसडर था। कौन? मेगास्थनीज। किसका था राजदूत? तो आप कह सकते हैं सेल्यूकस का राजदूत था। यहां तक बात सारे लोगों को क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे देख सकते हो आप लोग।
चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में कुछ और पॉइंट है। अब चंद्रगुप्त मौर्य एक ऐसा किंग है जिसने क्या किया। अभी देखो, जब हम इतिहास में पढ़ते हैं तो इतिहास में एक हर एक डायनेस्टी पढ़ी हमने। हर एक डायनेस्टी में पुत्र ने पिता को मारा, उसके बाद में गद्दी प्राप्त की, तो इसीलिए उसको हम लोग पितृहंता वंश कहते हैं। ठीक, इसका जस्ट अपोजिट हमको यहां पर देखने को मिलता है। यहां का दिखता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने बेटे बिंदुसार के फेवर में ही सिंहासन त्याग दिया और एक जैन भिक्षु थे जिनका नाम था भद्रबाहु। क्या नाम था जिनका? भद्रबाहु। याद रखिएगा, भद्रबाहु। इनके साथ में क्या चले गए? श्रावण बेलगोल, यानी कि कह सकते हैं चंद्रगुप्ता बिकम अ जैन, यानी कि ये जैन बन गए। ठीक, एक जैन धर्म के अनुयायी थे। And went to Chandragiri hills. And Chandragiri hills कहां पर है? श्रावण बेलगोला। श्रावण बेलगोला अगर पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे? कर्नाटका। क्लियर है ना? श्रावण बेलगोल के बारे में पूछा जाए तो आप कहेंगे कर्नाटका में है, और वहां पर किसके साथ में गए तो आंसर क्या होगा? भद्र, भद्रबाहु। ठीक है ना? और वहीं पर इन्होंने अपने प्राण त्यागे। कैसे? जो जैनों में एक परंपरा है, डेथ की परंपरा है, उसको बोलते हैं संलेखना। क्या बोलते हैं? संलेखना, या इसका अदर नेम है कायाक्लेश। संलेखना या कायाक्लेश के मतलब क्या है कि जब जैन मुनि समाधि लेते हैं तो क्या करते हैं? खाना पीना छोड़ देते हैं, और जब खाना पीना छोड़ देते हैं तो शरीर धीरे धीरे क्या होता है, एकदम जब एनर्जी डाउन होती चली जाती है, और इसी प्रक्रिया को कहा जाता है कायाक्लेश या संलेखना कहा जाता है। तो क्वेश्चन यहां से क्या बन सकते हैं? आपसे पूछा जा सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य किसके साथ में श्रावण बेलगोल गए थे, तो आप कहेंगे भद्रबाहु। भद्रबाहु कौन थे? एक जैन मुनि थे। और श्रावण बेलगोल कहां पर है, तो आप कह सकते हैं कर्नाटक में स्थित है। किस मेथड से उन्होंने अपने प्राण त्यागे, तो आप कह सकते हैं संलेखना या क्या कायाक्लेश विधि से उन्होंने अपने प्राण त्यागे थे। यह तो बात हो गई चंद्रगुप्त मौर्य के अंतिम समय की बात हो गई कि उन्होंने अपने बेटे बिंदुसार के फेवर में सिंहासन त्यागा था। इस पॉइंट को जरूर याद रखिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। Under Chandragupta Maurya for the first time the whole northern India was united. It means क्या बात हो रही है यहां पर कि अखंडता की बात हो रही है। अखंड भारत चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ही पहली बार पूरे भारत को एकजुट किया गया। इससे पहले भारत में एकजुटता नहीं थी, यानी कि छोटे-छोटे बहुत सारे साम्राज्यों में डिवाइड था। यहां पर जो 16 महाजनपद आए, उसके बाद में मगध आया। मगध बहुत बड़ा साम्राज्य था। फिर मगध सभी के ऊपर शासन करता था। उसमें धनानंद एक ऐसा शासक था जो कि अखंडता को नहीं बनाए रख पाया, तो इसीलिए चाणक्य ने एक योग्य उत्तराधिकारी उसका चुना और वो चंद्रगुप्त मौर्य था। इसीलिए ये पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे आप देख सकते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र हुए बिंदुसार। बिंदुसार की अगर बात करते हैं तो आप देख सकते हैं Bindusara was the first, Bindusara was the second Mauryan emperor of India. ये क्या है? सेकेंड मौर्य सम्राट है। ठीक है, अब बिंदुसार के बारे में एक पॉइंट कहा जाता है, एक ग्रीक वर्ड है। बेसिकली कभी अगर पूछा जाए तो आप कह सकते हैं बिंदुसारा नोन एज अमित्रोचेट्स। इसको ध्यान देंगे, ये अमित्रोचेट्स है क्या? Basically it is a Greek word. क्या है? It is a Greek word. अब अगर हिंदी में बात कहेंगे तो इसको लिख सकते हैं हम लोग अमित्र घाट लिख सकते हैं। ठीक है, क्या लिख सकते हैं? इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग, अमित्र घाट। क्लियर? अमित्र घाट का मतलब यह हुआ जो मित्र नहीं है, जो मित्र नहीं होगा तो वो क्या होगा? शत्रु है। जो मित्र नहीं है उसको मौत के घाट उतारने वाला। तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि अमित्रोचेट्स क्या है, उसका अगर हिंदी में बात करेंगे तो अमित्र घाट हो जाएगा, अगर ग्रीक वर्ड में बात करेंगे तो अमित्रोचेट्स, दोनों का मीनिंग सेम है, अर्थ दोनों का एक जैसा है। ठीक, अब अगर बिंदुसार की मां की बात करेंगे, his mother's name was Durdhara. कभी भी पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन, मां का क्या नाम था? दुर्धरा था। ठीक, तो ये तो बिंदुसार की प्रारंभिक बातें हो गई। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब बिंदुसार के बारे में कुछ और पॉइंट हम लोग देखते हैं। इन जैन लिटरेचर, अगर जैन साहित्य में पूछा जाए, Bindusara was known as Singhasena. याद रखिए किस नाम से जाना जाता है? सिंहसेना। ठीक, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये बन चुका है कि सिंहसेन के नाम से किसको जाना जाता है, तो आंसर होगा बिंदुसार को। और किस लिटरेचर के according, according to which literature, according to which literature Bindusara known as Singhasena, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? Bindusara. Clear? According to which literature, तो आंसर क्या होना चाहिए? जैन लिटरेचर। अगर पूछा जाए राजा का नाम तो आप आंसर क्या करेंगे? बिंदुसार। क्लियर है? In Bindusara court the Greek ambassador Deimachus, क्या है? डायमेकस वाज केम, यानी कि यहां पर बात आ गई डायमेकस की। अब देखिए दो आते हैं, मैं नाम बता दे रहा हूं, डायमेकस ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली होता क्या है कि जब डायमेकस आता है, डायमेकस ये है कौन समझेंगे, ये है सीरिया के राजा हैं, जिनका नाम है एंटियोकस फ़र्स्ट। समझ लेंगे, पहले तो यहाँ पे समझ लीजिए कि आपसे अगर कभी पूछा जाए कि डायमेकस नामक यात्री किसके समय में आता है तो आप कहेंगे बिंदुसार के समय में आता है। इतना आप याद रखेंगे। अगर पूछा जाए कि कैसा एम्बेसडर है तो आप कहेंगे अ ग्रीक एम्बेसडर, ठीक, एक ग्रीक एम्बेसडर है। बट अगर इसके बारे में और डिटेल पूछी जाए तो आप देख सकते हैं, तो आप कहेंगे सीरिया के राजा थे। कहां के राजा थे? सीरिया के राजा थे। मैं फिर से इसको रफ किए दे रहा हूं। अब अगर कभी पूछा जाए कि सीरिया के राजा का नाम, तो आप कहेंगे Antiochus first. Syrian king Antiochus first ने यहां पर एक एम्बेसडर भेजा, उस एम्बेसडर का नाम था डायमेकस, और उन्होंने डिमांड की। किसने डिमांड की समझेंगे? बिंदुसार ने डिमांड की सीरिया के राजा से, एंटियोकस से, कि हमको आपकी तीन चीजें चाहिए। तीन चीजें कौन कौन सी हैं? उन्होंने कहा सम स्वीट वाइन, कुछ मीठी मदिरा, ड्राइड फिग्स, सूखे अंजीर, एंड अ सोफिस्ट, एक दार्शनिक। ठीक, तीन चीजों की मांग की। जब ये तीन चीजों की मांग की तो डायमेकस जब आए तो दो चीजें तो मिल गई, यानी कि स्वीट वाइन मिल गई और सूखे अंजीर मिल गए, लेकिन दार्शनिक नहीं मिला। ये जो दार्शनिक भेजने के लिए कहा था, दार्शनिक नहीं मिला। ठीक, अब दार्शनिक नहीं मिला तो उन्होंने यह संदेश भिजवाया एंटियोकस फ़र्स्ट ने कि दार्शनिक का जो विक्रय करना है वो हमारे यूनानी कानूनों के खिलाफ माना जाता है। तो यह महत्वपूर्ण पॉइंट आपका बन सकता है। ठीक है, एक और अगर कभी पूछा जाए कि डायमेकस के अलावा दो याद रखेंगे, देखिए मैं लिख दे रहा हूं, एक आप याद रखेंगे डायमेकस और दूसरा याद रखेंगे डायोनिसियस। ठीक है ना, डायोनिसियस भी आया। डायोनिसियस के बारे में अगर पूछा जाए कि वो कहां से आए थे तो आप कह सकते हैं इजिप्ट के, यानी कि मिस्र के जो राजा थे उनका नाम था टॉलमी फिलाडेल्फस। ठीक है ना, ये क्लियर होना चाहिए आपको। दो आए हैं, the first was Deimachus and second was Dionysius. Deimachus came from Syria and Syrian king was Antiochus first, and the Dionysius came from Egypt and the Egyptian king was Ptolemy Philadelphus. Clear है यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन अगर कभी एक क्वेश्चन ये पूछ दिया जाए, Bindusara was follower of which religion, then the answer is Ajivika.
क्लियर? क्या आप कहेंगे आजीवक सेक्ट, आजीवक संप्रदाय को फॉलो करता था। अब अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए who was the founder of Ajivaka, founder, तो आप कहेंगे Makkhali Gosala. Clear? Makkhali Gosala was the founder of Ajivaka religion and Bindusara was also follower of Ajivaka religion. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अब आ गए बिंदुसार के पुत्र अशोक। कौन हो गए? अशोक। अब बिंदुसार के ही समय में Ashoka had served as governor of Taxila and Ujjain. याद रखिएगा, बिंदुसार के समय में ही क्या किया अशोक ने? दो जगह के राज्यपाल के रूप में कार्य किया। वो कौन-कौन सी दो जगह थी आप लोग देख सकते हैं। The first is Taxila and the second is Ujjain. तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अशोक का जो प्रारंभिक जीवन था बिंदुसार के समय में, वो कहाँ के राज्यपाल के रूप में उसने बिताया? तो आप कह सकते हैं उज्जैन और तक्षशिला। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अब बुद्धिस्ट टेक्स्ट दीपवंश, कौन सा बुद्धिस्ट टेक्स्ट है? दीपवंशा सेज दैट, क्या कहता है ये? ये ये कहता है दीपवंशा कि एक बहुत बड़ा एक हाइपरबोल बात है। हाइपरबोल बात अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी भी है। वो ये कहती है कि अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों को मार करके गद्दी प्राप्त की। लेकिन ये बात बहुत अतिशयोक्ति, बहुत हाइपरबोल लगती है। बट कभी अगर आपसे पूछा जाए कि अकॉर्डिंग टू विच लिटरेचर, तो आप कह सकते हैं सीधे सीधे बुद्धिस्ट लिटरेचर। अगर स्पेसिफिक लिटरेचर का नाम आए तो आप कह सकते हैं महावंश। क्लियर? अब आप यहां पर देख सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एक लड़ाई हुई है अशोक के समय में। अब यहां पर दो चीजें हैं, देखिए समझिएगा। हम अशोका की बात करेंगे, ठीक, ध्यान देंगे। बेसिकली अशोक ने दो फॉर्म में या दो नेचर में उस रहा है अशोक। फर्स्ट अगर हम बात करेंगे बिफोर कलिंगा वार, ठीक, और एक हो जाएगा आफ्टर कलिंगा वार। क्लियर? एक हो गया बिफोर कलिंगा वार और दूसरा हो गया आफ्टर कलिंगा वार। अब बिफोर कलिंगा वार कैसा है अशोक? एक ही चाह है कि साम्राज्य का विस्तार हो, ज्यादा से ज्यादा साम्राज्य का विस्तार, मार काट करना है। केवल एक ही उद्देश्य है कि हमारा साम्राज्य ज्यादा से ज्यादा फैल सके। और ये अशोक जो है before the Kalinga war Ashoka was known as Chandashoka.
मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, बहुत कंसेप्चुअल लेवल पर है। Before the Kalinga war Ashoka was known as Chandashoka. And after the Kalinga war, जब कलिंग का युद्ध हो गया, बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारे लोग बंदी बनाए गए, इतना रक्तपात देख करके अशोक ने कसम खा ली कि हम कभी भी जीवन में युद्ध नहीं लड़ेंगे। उसने कहा, लेकिन अपनी कभी सेना को विघटित नहीं किया। उसने सीधे सीधे कहा हम कभी युद्ध नहीं लड़ेंगे। और क्या किया आफ्टर द कलिंग वार, उसने बुद्ध रिलीजन को अपनाया, बुद्धा रिलीजन को फॉलो किया, और ये हो गया बेसिकली इसने धम्म को अडॉप्ट किया था, धर्म, तो धर्म से ही धम्म बना है, तो ये हो गया धम्माशोक। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर कभी पूछा जाए तो आप कह सकते हैं कि after the Kalinga war Ashoka was known as Dhammashoka and before the Kalinga war Ashoka was known as Chandashoka. Clear होना चाहिए यहां तक कॉन्सेप्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, और नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं अशोक के बारे में कि अशोक ने जब बुद्ध रिलीजन को अपना लिया, अशोक वाज बुद्धिस्ट, एक बुद्ध रिलीजन को अपनाया और बुद्ध रिलीजन को जब अपना लिया, ही इनोग्रेटेड हिज धम्मा। ये धर्म आप देख रहे हैं, धर्म यात्रा, तो बेसिकली यहां पर एक वर्ड आएगा जिसको हम लोग कहते हैं Dhamma. Basically Dhamma is a Pali word. कैसा है? एक पाली वर्ड है। और जब भी कभी पाली लिखते हैं तो पाली में जैसे मान लीजिए सपोज that हम कर्म लिख रहे हैं, और जब पाली में लिखेंगे तो ये लिखा जाएगा कम। तो इसी तरीके से जब धम्म लिखते हैं तो धम्म को पाली में कैसे लिखा जाएगा? धम्म। ठीक है, तो ये एक बात है कि ही इनोग्रेटेड हिज धर्म यात्रा from the eleventh year of his timing by the visiting Bodh Gaya. यानी कि बोध गया, बोध गया बुद्ध से संबंधित प्लेस है जहां पर बुद्ध जी ने क्या किया था, ज्ञान प्राप्त किया था अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष। इसने धर्म यात्राओं का, जो कि धम्म यात्राएं भी कहलाती हैं, ये जो धर्म यात्रा है ये कभी भी एग्जाम में आपका धम्म यात्रा भी लिखा हुआ आ सकता है। क्लियर है ना यहां तक सारे लोगों को क्लियर होना चाहिए कि अगर आपसे पूछा जाए धर्म यात्रा कहें या धम्म यात्रा कहें, बोथ आर सेम. क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं अशोक के कुछ और पॉइंट्स। अब अशोक का अगर पूछा जाए, यहां पर देखिए बुद्धिस्ट की तो बात आ रही है, अगर पूछा जाए कभी आपसे, ध्यान देंगे, who was religious, who was religious teacher of Ashoka? Most important question, who was religious teacher of Ashoka? Then the answer is, निकल के आता है मोग्गलिपुत्त तिस्स।
इसको याद रखेंगे। अगर कभी पूछा जाए अशोक का धार्मिक शिक्षक कौन था तो आंसर होगा मोगलपुत्तिस। लेकिन अगर कभी यह पूछा जाए अशोक किससे प्रभावित होकर के बौद्ध बना, तो आप कहेंगे एक निग्रोध नामक एक बहुत छोटा बौद्ध भिक्षु था, उससे प्रभावित होकर के अशोक बौद्ध बने थे। लेकिन उसके बाद में उपगुप्त का भी नाम आता है। देखिए दो नाम आए, उपगुप्त ऑथेंटिक माना जाता है, लेकिन अगर बात करेंगे तो निग्रोध से उपगुप्त और उसके बाद में किस पे आ जाते हैं, मुगलपुत्त तिस। तो कभी अगर पूछा जाए प्रभाव तो उपगुप्त उपगुप्त का लगाएँगे, लेकिन अगर धार्मिक शिक्षक की बात पूछी जाएगी तो आप लगाएँगे मुगलपुत्त तिस। ये बात क्लियर है ना सारे लोगों को? चलिए अब हम इस पॉइंट को देख लेते हैं जल्दी से। 14 ईयर, देखिए ग्यारहवें वर्ष में आपने देखा कि बोध गया की यात्रा की और धम्म यात्राओं को संचालित कराया। इन द 14 इयर्स ऑफ, अगर हम बात करें अपने उसके शासनकाल के चौदहवें वर्ष की, तो क्या किया उसने? He started the institution of Dhamma Mahamatra. क्या किया? धम्म महामात्र की शुरुआत की। धम्म महामात्र कौन है? इसने जो धम्म बनाया उस धम्म को हर जगह प्रचार प्रसार करने के लिए ही ये धम्म महामात्रों की नियुक्ति की गई। और ये धम्म महामात्रों को आप देख सकते हैं ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है, द ऑफिसर्स ऑफ, क्या लिखा हुआ है, द ऑफिसर्स ऑफ रिलीजियस, यानी कि जो कह सकते हैं राइट, राइट की बात है धार्मिकता के अधिकारी, यानी कि रिलीजियसनेस, क्या कहेंगे, राइट रिलीजियसनेस के अधिकारी थे। अब हम बात करेंगे अशोक के कुछ और पॉइंट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसके, उसने अपने शासनकाल के चौदहवें वर्ष, 14 इयर्स की अगर बात करते हैं उसके शासनकाल के चौदहवें वर्ष में, तो उसने अपने धम्म को, यानी कि जो धर्म था, क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि धम्म एंड धर्म बोथ आर सेम, तो धम्म का संदेश फैलाने के लिए ही अपॉइंटेड धम्म महामात्रा। आप देख सकते हैं धम्म महा-, महामात्रा। एंड अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि हु वर धम्म महामात्रा, तो आपका आंसर क्या होगा? ऑफिसर्स ऑफ रिलीजियसनेस, यानी कि हम हिंदी में बात करेंगे तो आप सीधे सीधे कहेंगे धार्मिकता के अधिकारी थे। आखिरकार किस धर्म की धार्मिकता को ये लोग अपनाने के लिए कह रहे थे, तो वो आपका सीधा सीधा सा आंसर आएगा। अभी हमने बताया था, तो वो बुद्धा धर्म को अशोक फॉलो करता था। ठीक है, ये बात आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए। क्लियर है बात यहां तक? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे और पॉइंट देखते हैं इनके अशोक के। तो आप देख सकते हैं कि हमने 11 ईयर देखा, अपने शासन के 11वें वर्ष बोध गया हो गया, 14वें वर्ष धम्म महामात्र की नियुक्ति हो गई। अब अगर बात करते हैं तो 21वें वर्ष, यानी कि अपने शासनकाल के 21वें वर्ष, in course of his second tenure in the twenty first years of his reign he visited Lumbini.
आप देख सकते हैं he visited Lumbini and Lumbini was the birth place of Gautam Buddha. ठीक है ना, मैंने बताया भी था आपको बुद्ध में निगली, समझ रहे हैं ना, रुमिनदेई डिस्ट्रिक्ट में वहाँ पर ये लुम्बिनी है। तो he exempted the village from Bali. आप समझ सकते हैं बलि पर वहाँ पर जो कर था, एक ट्रिब्यूट कर कह सकते हैं, एक ट्राइबल कर कह सकते हैं, जो एक हिस्सा था, और दूसरा था भाग। इन दोनों चीजों को क्या किया, कम कर दिया। ठीक है ना, तो आप सीधे सीधे कहेंगे अशोक ने अपने शासन के 21वें वर्ष अपने दूसरे दौरे के दौरान लुम्बिनी का दौरा किया और बलि नामक कर को और भाग जो उपज का शाही हिस्सा था उसको इन्होंने समाप्त नहीं किया, लेकिन वहाँ पर बहुत कम किया। एग्जैक्ट नहीं कहोगे कि समाप्त कर दिया, बहुत कम मात्रा कर दी जो एक चौथाई तक कम हो गई। आप देख सकते हैं कितनी कम हो गई। तो आपसे अगर कभी पूछा जाए तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं एक चौथाई तक कम हो गए। तीन चीजें बहुत पूछी जाएँगी, ग्यारहवें वर्ष, चौदहवें वर्ष और इक्कीसवें वर्ष में उसका क्या क्या कंट्रीब्यूशन था बुद्धा रिलीजन के लिए, तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट देखते हैं। अब सीधे सीधे धम्म की बात करेंगे। अब धम्म आ गया तो धम्म और धर्म एक ही हैं। मैं एक बार फिर से इंडिकेट कर दूँ, अगर हम कहें धम्मा और धर्म एक ही बात है। अब अगर कभी आपसे यह पूछा जाए कि बेसिकली व्हाट इज धम्म, तो आप कह सकते हैं his Dhamma was an ethical code. ये क्या है? एक एथिकल कोड है, एक नैतिक संहिता है, एक मॉरल कोड भी कह सकते हैं। पर्पस क्या है? एम्ड, एम्ड अगर पूछा जाए तो कहेंगे at his building up an attitude of social responsibility among the people. बात समझ में आ रही है ना? यानी कि उसका धम्म क्या है? एक नैतिक संहिता है जिसका पर्पस क्या है? लोगों के बीच सामाजिक ज़िम्मेदारी के दृष्टिकोण का निर्माण करना। ये बेसिकली ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कि मैं थोड़ा सा बता दूँ, एक संस्कृत का एक हल्का सा श्लोक है, वो ये कहता है श्लोक, जो धम्म है एग्जैक्ट, वो कहता है अपासिनबे बहुकयाने, अपासिनबे बहुकयाने दया दाने सचे सोचे माधवे साधवे सा, माधवे साधवे चा। यानी कि इसमें देखिए सारी चीजें हैं। वो कहते हैं लिबरल रहिए, बहुकयाने ज्यादा से ज्यादा कल्याण कीजिए, बड़ों की आज्ञा मानिए, दीन दुखियों को मत सताइए, किसी भी पशु पक्षी की हत्या मत करिए, सारी चीजें यानी कि मॉरल वाली बात की गई है। इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं कि एथिकल ये कोड है। तो कभी भी अगर आपसे पूछा जाए तो सीधे सीधे कराएँगे, बताएँगे कि धम्म क्या है, एक एथिकल कोड है। क्लियर। अब इसके अदर देखिए बहुत सारे मीनिंग्स दिए हुए हैं, क्या हो सकता है। तो आप कहेंगे it was aimed at building up an attitude of mind of social responsibility based on man's dignity and humanistic approach. इसके मतलब क्या हो गया? पर्पज एक ही है, अपने मनुष्य की गरिमा बनाए रखनी है, मानवतावादी दृष्टिकोण का बेस है ये, और सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनके उत्तरदायित्वों का निर्माण करना इसका मेन एक फोकस था इन सारी चीज़ों पर। तो आप कह सकते हैं एक बहुत ही जो धम्म था, एक लिबरल उदार नीति को, सारे लोगों की एक सही सुरतावादी नीति को फॉलो करने की एक संहिता थी। सीधे सीधे क्या कहेंगे? एक संहिता थी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखते हैं हम लोग अशोक के धम्म की कुछ और qualities. It was not a, अगर हम बात कहेंगे क्या ये सांप्रदायिक था, तो आप कहेंगे यहाँ पर कोई भी सांप्रदायिक विश्वास नहीं था। ठीक है ना? क्लियर है? केवल इसमें it emphasize truth, non violence, tolerance and अगर हम बात करेंगे आज्ञाकारिता की, ठीक है ना, कंपेंशन। तो अगर हम बात करेंगे तीनों चीजों की, आप देख सकते हैं यहाँ पर सत्य की बात की गई है, अहिंसा की बात की गई है, अधर्म की बात की गई है, करुणा की बात की गई है और आज्ञाकारिता की बात की गई है। इतनी सारी चीजें यहाँ पर रखी गई हैं, यानी कि धम्म एक बहुत बड़ा मॉरल वैल्यू या एक एथिकल कोड था, एक नैतिक संहिता के रूप में उभर कर आया था, जो कि उसने कलिंग के युद्ध के बाद में जब बुद्ध धर्म अपनाया तो उसने इस धम्म को चलाया था। उसके बाद में धम्म महामात्रों की नियुक्ति भी की थी। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देख सकते हैं कि आखिरकार ये जो धम्म हुआ इसका प्रचार प्रसार कैसे हुआ। प्रचार प्रसार के लिए अशोक ने हर जगह लिखवाया, तो ऐसे समझेंगे शिलाओं के ऊपर लिख गया तो शिलालेख, स्तंभों के ऊपर लिखवा दिए गए स्तंभलेख, और गुहाओं के अंदर लिखवा दिए गुफा, केव्स, केव्स के अंदर लिखाए गए तो ये गुहा लेख बन गए। तो ये इसके धम्म का प्रचार प्रसार का एक साधन बन गया। तो ये अशोक के एडिक्ट्स यानी कि शिलालेखों की अगर बात करेंगे तो आप कहेंगे there were 14 major rock edicts. शिलालेख कितने हैं? 14, ठीक है, दो अलग अलग हैं, टू सेपरेट। The first was अगर करेंगे कलिंग, कलिंग का शिलालेख, ठीक है। अब अगर कभी आपसे यह पूछ दिया जाए कि अशोक ने के जो कलिंग युद्ध का जो वर्णन है वो किस शिलालेख में आता है, तो आप कहेंगे थर्टींथ कलिंग वार। अगर धम्म के बारे में पूछा जाए किसमें दिया गया है, तो आप कहेंगे सेकेंड एंड सेवेंथ, इन दोनों में धम्म है। बेसिकली ये सेकेंड और सेवेंथ मैंने क्यों कहा, इसमें अशोक सेल्फ क्वेश्चन करता है, वो कहता है किम चू धम्मे, धम्म क्या है, और इसका उत्तर देता है जो मैंने श्लोक पढ़ा था अपा किन अपा सिनबे बहु कहने वाला, वो आपका किसमें आंसर करता है, सेवेंथ में। क्लियर होना चाहिए बात। तो फोर्टीन आप देख सकते हैं मेजर हैं, टू सेपरेट द फर्स्ट आप देख सकते हैं क्या सेवेंथ पिलर्स हैं, पिलर्स के मतलब स्तंभ लेख आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद में कुछ अदर इंस्क्रिप्शंस थे उसके बाद में कुछ महत्वपूर्ण जो अदर इंस्क्रिप्शंस की बात करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मास्की, भाब्रू, समापा, ठीक? ये कुछ आपको महत्वपूर्ण इसके शिलालेख देखने को मिलते हैं। अब अगर कभी आपसे यह पूछा जाए कि इतना बड़ा एम्पायर है अशोक का, क्या सारे लोग एक ही लैंग्वेज को समझते होंगे? तो बिल्कुल ये बात सच नहीं है। यहाँ पर देखिए एक इंडिकेट मैंने किया हुआ है कि नॉर्थ वेस्ट में अशोक ने द्विभाषी, आप देख सकते हैं अशोक ने क्या किया है वहाँ पर द्विभाषी यानी कि बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल को अडॉप्ट किया। तो ऐसे समझेंगे कि अगर कभी आपसे पूछा जाए इसने किन किन लैंग्वेज को सपोर्ट किया तो देखिए समझेंगे ब्रह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक और अरमेइक, चारों की चारों अडॉप्ट की गई। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। लेकिन पिलर्स में बात की जाएगी तो ब्रह्मी, ठीक है, शिलालेख वगैरह में चारों के चारों अडॉप्ट की जाएँगी। ये बात क्लियर हो जानी चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है और आ भी सकता है आपका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट अशोक के शिलालेखों के बारे में देखिए सीधे सीधे लिखा हुआ है, generally most of edicts within India subcontinental boundaries have been composed in the Brahmi script. यानी कि आमतौर पर जो भारतीय उपमहाद्वीप महाद्वीप की जो सीमाएँ हैं वहाँ पर जो इनके इंस्क्रिप्शंस का जो हमको लैंग्वेज मिलता है या स्क्रिप्ट मिलती है वो हमको मोस्टली ब्राह्मी मिलती है। लेकिन अदर में अगर हमको देखेंगे तो वहाँ पर खरोष्ठी भी यूज की गई, ग्रीक भी यूज की गई, अरमेक भी यूज की गई। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं अशोक के बाद में, अशोक तक तो मौर्य साम्राज्य बहुत अच्छा चला। अशोक के बाद में अगर कभी आपसे सीधे सीधे पूछा जाए some important reasons to decline the Mauryan empire, तो आप ये, ये बात कह सकते हैं कि आफ्टर द अशोक, अगर अशोक के बाद की बात करेंगे तो कुछ जो रूलर्स थे वो अयोग्य थे, यानी कि जो उत्तराधिकारी थे, सक्सेसर्स वाज नॉट एबल, यानी कि उतने योग्य नहीं थे जितना अशोक था। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दो हम देख रहे हैं शासक अशोक के बाद में, कुणाल एंड दशरथ। अगर कुणाल दशरथ की बात करी जाएगी तो आप कह सकते हैं Ashoka death was followed by division of the Mauryan empire into two parts after the Ashok death. जो हुआ क्या हुआ, मृत्यु के बाद में दो भागों में बट गया, the first western and second was eastern. ठीक है ना, वेस्ट पार्ट पर किसने शासन किया? कुणाल ने, और ईस्ट पर किसने शासन किया? दशरथ ने। क्लियर है यहाँ तक? तो आपसे सीधे सीधे पूछा गया है तो आप कह सकते हैं अशोक की मृत्यु के बाद में मौर्यन जो साम्राज्य था वो दो भागों में बट गया, एक पे दशरथ आए और दूसरे पे कुणाल आए। क्लियर है यहाँ तक बात?
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आप देख सकते हैं मौर्यन डायनेस्टी का लास्ट रूलर है बृहद्रथ। कौन है? Brihadratha. The last Maurya ruler Brihadratha was the assassinated in 185 BC by his commander in chief Pushyamitra Shunga. कौन है? देख सकते हैं आप, पुष्यमित्र शुंगा। कौन है? इसका सेनापति है। कमांडर इन चीफ के मतलब सेनापति। और इसी ने हत्या की किसकी? बृहद्रथ की। इनको बृहद्रथ को मार दिया इसने, और बृहद्रथ को मार करके एक नए साम्राज्य की स्थापना की। और वो नया साम्राज्य कौन सा होता है? शुंग साम्राज्य। समझ आया ना ये बात? तो यानी कि यहाँ तक मौर्य वंश सीधे सीधे चलता है और यहाँ पर मौर्य वंश समाप्त हो जाता है। और पुष्यमित्र शुंग जो कि सेनापति है किसका? बृहद्रथ का। और बृहद्रथ कौन है? मौर्य वंश का अंतिम शासक है। और पुष्यमित्र शुंग एक नए वंश की स्थापना करता है। वो वंश कौन सा हो जाता है? शुंग वंश। तो ये हमारे पूरे मौर्य के सारे किंग समाप्त होते हैं यहाँ पर, जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं। हमने देखा अभी धम्म के बारे में ही देखा, सारे किंग के बारे में भी देखा। अब हम जो इसके मौर्य के नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे, वहाँ पर हम बात करेंगे मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन की। तो थैंक यू.